फरीदाबाद सूरजकुंड मेले में बिहार के मधुबनी से आई बेबी झा बनाती हैं मधुबनी पेंटिंग और कई अन्य प्रकार की चीज़ें, जैसे गमला, डलिया, मटका, बतख, गाय, सूरज, ऐसी अन्य चीज़ें बनाती हैं। ये चीज़ें अखबार को गलाकर और उसमें पीपल की छाल, multanimitti जैसी अन्य कई चीज़ें मिलाकर बनाई जाती हैं। इन्हें अच्छी धूप मिलने पर आठ से दस दिन में सुखाकर तैयार किया जाता है और फिर उसके बाद इन बर्तनों और चीज़ों पर कलाकृतियाँ बनाई जाती हैं, जो कि मधुबनी कला की होती हैं। इन कलाकृतियों को बाद में एक्रेलिक रंग करके इन्हें फिर से सुखाया जाता है और इस तरह मधुबनी पेंटिंग और बर्तन तैयार होते हैं। इनका उपयोग सूखी वस्तु जैसे जेवर, पेन, पेंसिल, दीवार पर टांगना, सो पीस के रूप में किया जाता है। इनकी कीमत पचास रुपए से शुरू होकर छह सौ रुपए तक होती है। अलग अलग पेंटिंग के रूपरेखा के अनुसार इनके दाम अलग अलग होते हैं।